Hello children, how are you? I am Hindi teacher Kiran Mishra. हमारा लेसन नंबर नाइन ममता भी चल रहा है, जिसमें आपने जान लिया है किस तरह मुग़ल ममता की झोपड़ी में आश्रय माँगता है। ममता के मन में तरह तरह के विचार आते हैं, फिर भी अपने अतिथि धर्म का पालन करते हुए ममता उस मुग़ल को अपने झोपड़ी में विश्राम करने का आश्रय देती है। अब आगे देखते हैं कहानी में क्या होता है। प्रभात में खंडहर की संधि से ममता ने देखा सैकड़ों अश्वारोही उस प्रांत में घूम रहे हैं। वह अपनी मूर्खता पर स्वयं को कोसने लगती है। प्रभात में यानी सवेरा होते ही, सुबह के समय खंडहर की संधि से, यानी जिस खंडहर में उसने झोपड़ी बनाया था वहाँ की संधि से उसने जुड़ाव से वहाँ से देखा कि सैकड़ों की संख्या में घोड़े पर सवार होकर अश्वारोही उस प्रांत में घूम रहे, उस जगह पे घूम रहे हैं। तो वो अपने को कोसने लगती है कि मैं कितनी मूर्ख हूँ जो इस मुग़ल को अपनी झोपड़ी में आश्रय दिया। एकाएक झोपड़ी से निकलकर उस पथिक ने कहा, मिर्ज़ा मैं यहाँ हूँ। जिस पथिक को, जिस मुग़ल को ममता ने आश्रय दिया था अपनी झोपड़ी में, वो अचानक निकलता है और उन अश्वारोहियों से कहता है, मिर्ज़ा मैं यहाँ पे हूँ। शब्द सुनते ही प्रसन्नता की चीत्कार ध्वनि से वह प्रांत गूंज उठा। जैसे ही उस पथिक की आवाज़ अश्वारोहियों ने सुना, वो प्रसन्न होकर उसकी जय जयकार करने लगे। ममता अधिक भयभीत हुई। अब ममता क्या हो गई और डर गई। पथिक ने कहा, तो उस मुग़ल ने जिसने ममता की झोपड़ी में आश्रय लिया था, उस पथिक ने कहा, वह स्त्री कहाँ है, उसे खोज निकालो। वो उन अश्वारोहियों को आदेश देता है कि जिस स्त्री ने मुझे यहाँ आश्रय दिया था उसको खोज कर बाहर निकालो। ममता छिपने के लिए अधिक सचेष्ट हो गई, क्योंकि वो डरी हुई थी, इसलिए ममता सोच रही थी कि ये मुझे पकड़ कर ले जाएंगे और वो छिपने के लिए तैयार हो गई। वह मृगदाव में चली गई। वो छिपने के लिए कहाँ चली गई बच्चों? मृगदाव में। दिन भर उसमें से वह ना निकली। दिन भर से क्या करी, वो डर के मारे वहाँ से निकली नहीं। मृगदाव किसे कहते हैं? शिकारियों के भय से जहाँ मृग छिपने के लिए वन में जाते हैं कि मुझे कोई कोई मेरा शिकार ना कर पाए, वहाँ पे डर के मारे ममता चली गई। दिन भर से उसमें से फिर वो निकली नहीं। संध्या हो गई, वे लोग जाने लगे। शाम तक अश्वारोहियों ने ममता को ढूंढा लेकिन वो ना मिली, तो वो जाने लगे। ममता ने सुना पथिक घोड़े पर सवार होते हुए कह रहा था, वो मुगल जिसको उसने आश्रय दिया था, घोड़े पर सवार होकर कह रहा था, मिर्जा उस स्त्री को मैं कुछ दे ना सका, उसका घर बनवा देना, क्योंकि मैंने विपत्ति में यहाँ विश्राम पाया।
यह स्थान भूलना मत। तब पथिक ने अश्वारोहियों से कहा, हे मिर्ज़ा, उस स्त्री को मैं कुछ ना दे पाया, इसलिए इसकी झोपड़ी को की जगह पर घर बनवा देना, क्योंकि विपत्ति के समय मैंने यहाँ पर आराम किया है, विश्राम किया है। इस स्थान को भूलना नहीं। इसके बाद वे वहाँ से चले गए। तो देखा बच्चों, ममता डर रही थी कि मुझे पकड़ रहे हैं, जबकि वो ममता को कुछ देना चाहता था। चौसा के मुगल पठान युद्ध को बहुत दिन बीत गए। अभी क्या था, मुगल पठान युद्ध जो चौसा का हुआ था वो बहुत दिन बीत गया। ममता अब कितने साल की हो गई थी? अब सत्तर वर्ष की वृद्धा है। सत्तर वर्ष की हो गई थी, सत्तर साल की हो गई, बूढ़ी औरत हो गई। एक दिन वह अपनी झोपड़ी में पड़ी थी। शीतकाल का प्रभाव था, उसका जीर्ण कंकाल खांसी से गूंज रहा था। एक दिन वो अपनी झोपड़ी में बीमार पड़ी हुई थी, ठंडी का मौसम था। उसका जीर्ण मतलब कमज़ोर कंकाल, मानो वो इतनी कमज़ोर थी कि उसके शरीर में हड्डियों का ढांचा ही दिखाई दे रहा था और खांसी खूब आ रही थी, खांसी से पूरी झोपड़ी गूंज रहा था। ममता की सेवा के लिए गांव की दो तीन स्त्रियां घेर कर बैठी थी, क्योंकि ममता आजीवन सबके सुख दुख की सहभागिनी रही थी। ममता भी उस गांव में जिसको भी कोई तकलीफ होती थी उसके घर जाकर उसकी सेवा करती थी, इसलिए उसी गांव की दो तीन स्त्रियां ममता को बीमार देखकर उनको घेर कर बैठी हुई थी।